सो हेलो गाइस, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हमने टॉप 1000 MCQs की सीरीज स्टार्ट की है फॉर UPSC prelims 2021 के लिए, राइट गाइस। अगर आप हमारे प्रीवियस लेक्चर्स देख रहे हैं इस सीरीज़ के रिगार्डिंग, तो आपको पता होगा कि हम इसमें दो सब्जेक्ट जो हैं उनको कवर करते हैं इंक्लूडिंग Current Affairs. लेकिन गाइस पिछले कुछ लेक्चर से हमने जो Current Affairs का वेटेज है वो थोड़ा इंक्रीज कर दिया गया है। सो यही सेम चीज़ जो है वो हमने इस लेक्चर में भी इंक्लूड की है, ठीक है। तो चलिए आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए गाइस, आपने बारहसिंगा एनिमल के बारे में आपने सुना होगा, सो आपने उसी के बारे में बताना है कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, राइट। चलिए, पहली स्टेटमेंट है कि जो बारहसिंगा है वो केवल कान्हा टाइगर रिजर्व में पाया जाता है, ठीक है। दूसरी स्टेटमेंट है कि बारहसिंगा जो है वो स्टेट एनिमल है कहाँ का, मध्य प्रदेश का। और तीसरी स्टेटमेंट है कि जो आईयूसीएन की रेड लिस्ट है, ठीक है, उसमें आपको पता है वेरियस सेक्शंस होते हैं जैसे क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड, ठीक है। तो बारहसिंगा को जो लिस्ट किया गया किसमें, वल्नरेबल में। सो आपने बताना है कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, ठीक है। बताइए, 1 and 2, 2 only, 3 only, 1 and 2, 1, 2 and 3 only, बताइए। देखिए गाइस, जो सही स्टेटमेंट है, ठीक है, वो रहने वाली है ऑप्शन नंबर, सॉरी, जो सही ऑप्शन है वो रहने वाला है ऑप्शन नंबर डी, 1, 2 एंड 3, ठीक है। तीनों की तीनों स्टेटमेंट जो है वो सही है, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लेते हैं। Which of the following statements about Govind Ballabh Pant are correct, ठीक है, इनके बारे में बताना आपने कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है। पहली स्टेटमेंट बोलता है ही he participated in the non cooperation movement as well as salt march during the civil disobedience movement, ठीक है। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के रिगार्डिंग ड्यूरिंग क्या था कि उन्होंने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट और साथ ही साथ सॉल्ट मार्च, जो सॉल्ट मार्च था, उन दोनों में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। और सेकंड बोल रहे हैं कि जो सेपरेट इलेक्टोरेट का कंसेप्ट था माइनॉरिटीज के लिए, उसके ही क्या थे, ये अगेंस्ट थे, ठीक है। अगर सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं पता आपको क्या होता है तो मैंने अपने लेक्चर में बहुत अच्छे से समझाया, आप वहां पे जाके देख सकते हैं, राइट। चलिए तो बताइए अभी के लिए कि दोनों के दोनों में से कौन सी स्टेटमेंट सही है, 1 only, 2 only, both 1 and 2, neither 1 और 2। देखिए गाइस, जो सही स्टेटमेंट रहने वाली है इस चीज़ के रिगार्डिंग वो है option number C, both 1 and 2, ठीक है। बिल्कुल उन्होंने पार्टिसिपेट किया था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में, साथ ही साथ सॉल्ट मार्च में during the civil disobedience movement, ठीक है। और सेकंड जो स्टेटमेंट है सेपरेट इलेक्टोरेट वाली, कि जो सेपरेट इलेक्टोरेट का कंसेप्ट आया था फॉर माइनॉरिटीज़ के लिए, ठीक है, उसके अगेंस्ट थे, ठीक है। और ये इनका भी यही मानना था कि अगर ये जो कंसेप्ट है ये अगर आ जाता है तो क्या होगा, जो वेरियस कम्युनिटीज़ हैं, राइट, उसमें क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा, वो क्या होंगी आपस में डिवाइड हो जाएंगी। सो ये भी उनका मानना था, तो इसके लिए ये इसके रिगार्डिंग जो था इसके अगेंस्ट थे ये, ठीक है। सो सी बोथ 1 एंड 2 जो है इसका सही आंसर रहेगा।
चलिए, with reference to the international, international energy agency, ठीक है, आईईए के बारे में बताना आपने कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, राइट। पहला तो कह रहा है कि जो आईईए एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है जो एस्टेब्लिश किया गया है in the framework of OECD, that is organisation for economic cooperation and development, ठीक है। दूसरा कह रहा है कि जो क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन प्रोग्राम है ये लॉन्च किया गया है बाय द आईईए, कब? 2017 में। सो बताइए कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है? 1, 2, बोथ 1 एंड 2, नाइदर 1 और 2, बताइए। देखिए गाइस, इसका भी सही आंसर है option number C, both 1 and 2, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। आई एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है जो एस्टेब्लिश की गई है in the framework of the organisation for economic cooperation and development, ठीक है। और जो सेकंड स्टेटमेंट है कि जो क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन प्रोग्राम है ये किसके द्वारा लॉन्च किए गए हैं? आईईए के द्वारा। सो दोनों की दोनों स्टेटमेंट जो है वो सही है, both 1 and 2 is the right answer, right. चलिए क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। देखिए आपने अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस के बारे में बताना है इंडिया के कि कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है। पहली चीज बोलता है कि जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस हैं वो अपॉइंट किए जाते हैं on the recommendation of the national judicial appointment commission, ठीक है। और दूसरी स्टेटमेंट है, अगर आपने पढ़ा है वैसे जो इसके बारे में, इसके अपॉइंटमेंट के बारे में, सबको पता होगा पहली स्टेटमेंट सही है या गलत है। दूसरी स्टेटमेंट बोलता है the chief justice of the high court is appointed by, कह रहा है जो chief justice of the high court है वो अपॉइंट किए जाते हैं बाय द प्रेसिडेंट, किसकी कंसल्टेशन के साथ? Chief justice of India and the governor of the state, ठीक है। और थर्ड स्टेटमेंट है कि प्रेसिडेंशियल रेफरेंस से क्या है, जो इंडिविजुअल ओपिनियन है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का वो क्या होता है, फाइनल होता है। तो बताइए कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है? 1 एंड 2, 2 ओनली, 2 एंड 3, 1, 2 एंड 3, बताइए। देखिए गाइस, इसका जो सही आंसर है वो है option number B, that is 2 only. बिल्कुल सही बात है कि जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, जो chief justice of the high court है, ठीक है, वो अपॉइंट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के, प्रेसिडेंट के द्वारा in the consultation with chief justice of India and the governor of the state. Second statement बिल्कुल सही है। देखिए पहली स्टेटमेंट गलत है, अगर आपको पता हो, अगर आपने कोलेजियम सिस्टम के बारे में अगर आपको पता है, आपने इसके बारे में सुना, सुना है, तो आपको पता होगा इसके द्वारा जो है वो अपॉइंट किए जाते हैं, not on the recommendation of the national judicial appointment commission, ठीक है। एक चीज याद रखिएगा कि जो कोलेजियम सिस्टम है इसको रिप्लेस करने की बात की गई थी या इसका अटेम्प्ट, ये मतलब एक अटेम्प्ट किया गया, गया था by the national judicial appointment commission के द्वारा, ठीक है, कोलेजियम सिस्टम को रिप्लेस करने की, लेकिन इसको क्या कर दिया गया था, स्ट्रक डाउन कर दिया गया था बाय द कोर्ट, ठीक है। कोर्ट ने कहा था ये चीज कि इसको जो है वो हम नहीं, मतलब नहीं करेंगे इसको, क्योंकि ये स्ट्रक डाउन कर दिया गया था बाय द कोर्ट इन 2015। और किस ग्राउंड पे किया गया था याद रखिएगा, क्या था उसका रीजन कि ये क्या है, एक थ्रेट है किसके लिए, इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशियरी के लिए, ठीक है। जो, जो जुडिशियरी की इंडिपेंडेंस है उसके लिए क्या है, एक थ्रेट है। सो इस चीज़ को क्या कर दिया गया था, स्ट्रक डाउन कर दिया गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी जो है 2 ओनली, वो इसका सही आंसर रहेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर 5 के रिगार्डिंग देखते हैं। कहता है जो Khadi and village industries commission है वो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, एस्टेब्लिश की गई है after an act of the parliament, राइट। और जो K V I C that is Khadi and Village Industry Commission has developed recyclable plastic mixed handmade paper under project Replan, जिसे कहा गया है reducing plastic from nature. So बताइए कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है। देखिए गाइस इसका और सही आंसर है option number C, both one and two, ठीक है, दोनों की दोनों स्टेटमेंट जो है वो सही है, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। Consider the following statement regarding constitution amendment bill. चलिए कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल के बारे में बताना है आपने कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है, ठीक है। पहला बोल रहा है जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल है वो इंट्रोड्यूस किया गया, किया जा सकता है किसी भी हाउस में, ठीक है, पार्लियामेंट के किसी भी हाउस में इसको इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। सेकंड स्टेटमेंट है constitutional amendment bills can not be passed by simple majority, ठीक है। और थर्ड स्टेटमेंट है in case of deadlock there is a provision of joint sitting. So बताइए कौन सी स्टेटमेंट जो है इसके रिगार्डिंग सही है, क्वेश्चन नंबर सिक्स के रिगार्डिंग। देखिए अगर आपने पढ़ा है इन बिल्स के बारे में, ठीक है, मनी बिल हो गया, ऑर्डिनरी बिल्स हो गए, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल हो गया, सो आपको थोड़ा बहुत इनका डिफरेंस पता होना ज़रूरी है। तो मैं अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल की बात करूं तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ठीक है, इसे किसी भी हाउस में जो है वो किया जा सकता है। पर दूसरी स्टेटमेंट गलत है, सिंपल मेजोरिटी के द्वारा इसे पास किया जा सकता है। और डेडलॉक के केस में देयर इज नो प्रोविजन, ठीक है, यहाँ पे कोई भी ऐसा प्रोविजन नहीं है ज्वाइंट सिटिंग का। अगर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल जो है, अगर ये, अगर ऐसा केस आ जाता है डेडलॉक वाला, तो क्या होगा, डेट यहाँ पे कोई प्रोविजन नहीं है ज्वाइंट सिटिंग का, ठीक है। सो थर्ड स्टेटमेंट गलत है, सेकंड स्टेटमेंट गलत है, पहली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो वन ओनली जो है इसका सही आंसर रहेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा गया है as per the procedure laid down in the constitution, constitution amendment bill can be of three types by requiring a simple majority for their passage in each house, ठीक है। सो हैंस सेकंड स्टेटमेंट जो है वो गलत हो जाती है हमारी, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 के बारे में बताना आपने कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, ठीक है। पहली बात, in it ranks the states on the basis of the judiciary, police, prisons and legal aid, ठीक है। ये रैंक करता है स्टेट को किस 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 चीज़ के बेसिस पे, जुडिशियरी के, पुलिस के, प्रिजन्स के, लीगल एड के। दूसरा क्या रहा है कि जो तमिलनाडु है उसने हाईएस्ट परसेंटेज है of women police officers and Sikkim has the highest percentage of women high court जजेस, while Bihar has no women जजेस इन द हाई कोर्ट्स, ठीक है। सो बताइए कौन सी स्टेटमेंट सही है, one and two, sorry one and two, two and three, one and three, one two and three. बताइए क्वेश्चन नंबर सेवन के रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट सही है। देखिए गाइस तीनों की तीनों स्टेटमेंट सही है, option number D one two and three इसका सही आंसर रहेगा, ठीक है। बिल्कुल सही बात है, जो इंडियन जस्टिस रिपोर्ट है, ठीक है, ये जो रैंक करता है स्टेट्स को किस किस चीज़ के बेसिस पे, judiciary, police, sorry police, prisons and legal aid. Second Tamil Nadu जो है वो हाईएस्ट परसेंटेज है और विमेन पुलिस ऑफिसर्स। सिक्किम में जो है वो हाईएस्ट परसेंटेज है विमेन हाई कोर्ट जजेस की, while Bihar has no women जजेस इन हाई कोर्ट्स, ठीक है। So option D one two and three जो है इसका सही आंसर रहेगा।
राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 देख लेते हैं। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग के बारे में बताना आपने कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। पहली चीज़ बोल रहा है जो जीआई है ये गवर्न किया जाता है by the W T O's agreement on trade related aspects of intellectual property rights, ठीक है। और दूसरा बोल रहा है जो रजिस्ट्रेशन है ऑफ ज्योग्राफिकल इंडिकेशन की in India is valid for period of 10 years only. So बताइए कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। देखिए ओनली वर्ड का थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैंने आपको पहले बताया था 90 टू 95% केसेस में ऐसा होता है कि वो स्टेटमेंट थोड़ी सोचने लायक होती है कि स्टेटमेंट शायद हमें मतलब इसीलिए बनाई गई है कि ये statement most of the time मतलब क्या होता है कि स्टेटमेंट गलत ही होती है। बस स्टिल अभी के लिए आप थोड़ा ध्यान दीजिए कि क्या स्टेटमेंट सही है या गलत है, वो थोड़ा आपने माइंड लगाना है, ठीक है। चलिए बताइए कौन सी स्टेटमेंट सही है। याद रखिएगा दोनों की दोनों स्टेटमेंट जो है वो सही है, ठीक है। बिल्कुल सही बात है, ये सिर्फ 10 ईयर के लिए ही जो है वैलिड होती हैं, लेकिन आप इसको रिन्यू करवा सकते हैं फॉर द नेक्स्ट 10 ईयर्स के लिए, ठीक है। रिन्यू हो सक-, हो जाती है वापस, लेकिन अगर एक बार जैसे, जैसे एक बार टैग मिल गया है सो उसके बाद क्या होता है, ये कब तक के लिए वैलिड है, 10 ईयर्स के लिए। उसके बाद आप इसको रिन्यू करा सकते हैं अगले 10 साल के लिए। और पहली स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है, so option number C both 1 and 2 जो है इसका सही आंसर रहेगा, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 देख लेते हैं। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ठीक है। देखिए Kala Utsav is is an initiative of ministry of culture, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर का इनिशिएटिव है Kala Utsav. Kala Utsav aims to, aims at showcasing the talent of school students at national, state and district level. Kala Sanskriti Vikas Yojana is an initiative for promoting arts by the Ministry of Culture, ठीक है। सो बताइए कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं है, याद रखिएगा सही नहीं है, नॉट करेक्ट पूछा गया है यहाँ पे, ठीक है। तो बताइए 1 and 2, 2 and 3, 1 only, 1 2 and 3, बताइए। देखिए इसका जो सही आंसर है वो है option number C, that is 1 only, ठीक है। पहली स्टेटमेंट गलत है, गलत स्टेटमेंट पूछी गई थी, पहली स्टेटमेंट गलत है तो सी 1 ओनली इसका सही आंसर आएगा। सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल सही है, ठीक है। सो अगर पूछा जाए कला उत्सव जो है वो किसका इनिशिएटिव है तो वो है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का, ठीक है। और किसके लिए, to promote the arts in education, ठीक है। तो याद रखिएगा मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर द्वारा नहीं ये इनिशिएटिव लिया गया है, किसके द्वारा इनिशिएटिव लिया गया है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन द्वारा, ठीक है। सो पहली स्टेटमेंट हमारी गलत है, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर रहेगा, ठीक है। आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which, uh, with which of the following organisations movements was Lala Lajpat Rai associated, ठीक है। सो बताइए, servants of people society, Hindu relief movement, all India trade union Congress and Hindu Mahasabha. So बताइए 1 and 2 only, 2 and 4 only, 4 only, 1 2 and 1 2 3 and 4 only, बताइए। देखिए गाइस इसका जो सही आंसर है वो रहने वाला है option number D, 1 2 3 and 4, ठीक है। चारों के साथ जो थे ये एसोसिएट थे, ठीक है। सो याद रखिएगा आज के 10 क्वेश्चन जो हैं वो मैंने आपको अच्छे से करवा दिए हैं। आई होप कि ये आपके एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल हों, ठीक है।
और आपने भी अच्छे से चीज़ें समझी होंगी, राइट। थोड़े बेसिक से क्वेश्चन थे, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं थे, कुछ मीडियम लेवल के थे, कुछ इजी लेवल के थे, बट कोई डिफिकल्ट लेवल का इतना क्वेश्चन नहीं था। अगर आपको बेसिक नॉलेज है चीज़ों की, देखिए जैसे ज्योग्राफिकल इंडिकेशन के बारे में मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस आते हैं कि बताइए कोई आपको पर्टिकुलर प्रोडक्ट का या किसी चीज़ का नाम दिया गया होगा तो उसके बारे में पूछा होगा कि ये, ये इसको जो है अभी रिसेंटली ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग मिला है, ठीक है। बट मैंने आपको क्वेश्चन जो है वो पूछा है कि जीआई के बारे में नॉर्मली क्वेश्चन पूछा है कि होता क्या है और कब तक के लिए वैलिड चीज़ें होती हैं, ठीक है। सो बेसिक से क्वेश्चन थे, सो आई होप आपको समझ आए होंगे, ठीक है। अगर पसंद आए हैं, समझ आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, नहीं आए तो डिसलाइक करिए, पर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि क्या चीज़ समझ नहीं आई, ठीक है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, बाय बाय, टेक केयर।